दोस्तों, bharatmala pariyojna के बारे में आप सभी ने सुना होगा, लेकिन आप एक्चुअल में नहीं जानते हो कि bharatmala pariyojna है क्या, इसके अंतर्गत कितने सारे expresswaay को बनाया जा रहा है ऑल ओवर इंडिया, कितने सारे नए नए इकोनॉमिक कॉरिडोर को बनाया जा रहा है ऑल ओवर इंडिया। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके इलाके में कौन सा इकोनॉमिक कॉरिडोर, कौन सा expresswaay, कौन सा लॉजिस्टिक पार्क बन रहा है आपके शहर में, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग bharatmala pariyojna के अंतर्गत आने वाले सभी expressway, highway, economic corridor और लॉजिस्टिक पार्क के बारे में जानने वाले हैं। तो आइए लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये छोटा सा वीडियो। नमस्कार साथियों, मैं विकास और आप देख रहे हैं All India Project. दोस्तों, bharatmala एक केंद्र सड़क और राजमार्ग विकास परियोजना है जिसका उद्देश्य पूरे भारत में ऑल ओवर इंडिया सड़कों, राजमार्गों और expresswaay का एक मजबूत नेटवर्क, एक जाल बिछाना है। और इसी bharatmala pariyojna की वजह से हमने आज चाइना को पीछे छोड़ा है रोड नेटवर्क जाल के मामले में। इस प्रोजेक्ट के तहत भारत का टारगेट है कि हम लोग पूरे भारत में 83,677 किलोमीटर सड़क नेटवर्क को बनाएं। इस महत्वाकांक्षी योजना में कुल 10.5 लाख करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं। मतलब इसमें सरकार इतना रुपया निवेश करने वाली है, खर्च तो और भी ज्यादा होगा जो कि प्राइवेट कंपनी के द्वारा लिया जाएगा। bharatmala pariyojna का मेन उद्देश्य देश के दूर दराज और अनसंबद्ध क्षेत्रों को जोड़ना है। चाहे भारत का कोई भी गांव हो, कोई भी जंगल हो, वो expresswaay से, highway से, सड़कों से कनेक्ट होना चाहिए कि आप वहां से अगर निकलो तो आप भारत के किसी भी expresswaay, highway में पहुंच जाओ। मतलब पूरा का पूरा कनेक्टिविटी होना चाहिए, पूरा जाल बिछा होना चाहिए। कहीं भी रहो आप, सड़क आपको कहीं भी पहुंचा देगी ऑल ओवर इंडिया। और इसी टारगेट को पूरा करने के लिए बनाया गया था bharatmala pariyojna. bharatmala pariyojna का जो फर्स्ट फेज था वो 2017 से 2022 तक चला। इसके अलावा अभी bharatmala pariyojna 2 चल रहा है, bharatmala pariyojna 3 भी चल रहा है। आइए बात करते हैं कि bharatmala pariyojna के तहत क्या क्या शामिल है। तो इसके प्रमुख घटकों की बात करें तो इसमें आर्थिक गलियारा, फीडर सड़कें, अंतर गलियारे, राष्ट्रीय गलियारे की दक्षता में सुधार करना, लॉजिस्टिक पार्क इंटरकनेक्शन तैयार करना, तटीय और बंदरगाह इंटरकनेक्टिविटी सड़कें, इसके अलावा सीमा और अंतर्राष्ट्रीय संपर्क भी शामिल है। bharatmala pariyojna भारत के 550 से अधिक जिला मुख्यालयों को न्यूनतम 4 लेन वाले राजमार्गों से जोड़ेगा। यानी कि इसके तहत हम लोग भारत के 550 जिलों को 4 लेन सड़क के माध्यम से कनेक्ट कर देंगे। 6 लेन, 8 लेन, 16 लेन, ये सब अलग है। राजमार्गों और सड़कों के निर्माण के अलावा bharatmala pariyojna का मुख्य लक्ष्य माल ढुलाई की दक्षता में सुधार करना है। 26,000 किलोमीटर से ज्यादा लंबे आर्थिक गलियारे, स्वर्णिम चतुर्भुज और उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम गलियारे के साथ मिलकर के 80% से ज्यादा माल ढुलाई राजमार्गों पर लाई जाए। आपको बता दें गाइस कि bharatmala pariyojna का 40% काम पूरा भी हो चुका है। bharatmala pariyojna का target 26 logistic park, 66 inter corridor, 116 feeder route और 7 पूर्वोत्तर मल्टी मॉडल जलमार्ग बंदरगाहों को आपस में जोड़कर इस टारगेट को पूरा करना था। bharatmala pariyojna को 2017 में प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था। जब से ये चालू हुआ है तब से देश में कनेक्टिविटी बढ़ रहा है। दूर दराज क्षेत्रों को, बंदरगाहों को, आर्थिक केंद्रों को, सड़कों को, सबको एक साथ कनेक्ट किया जा रहा है। आर्थिक विकास को ये बढ़ावा दे रहा है, चाहे वो माल की ढुलाई हो या फिर लोगों की आवाजाही हो। ये बहुत ही कारगर साबित हुआ है। यात्रा के समय को इसने घटा घटा करके आधा कर दिया है। जहाँ 12 घंटा वहाँ 6 घंटा, जहाँ 24 घंटा वहाँ 12 घंटा, इस तरह की चीजें देखने को मिल रही है देश में। आइए अब आपको बताते हैं bharatmala pariyojna के तहत कितने सारे बड़े बड़े expresswaay पर काम चल रहा है। इनमें से कौन से expresswaay के बारे में आप पहले से जानते हैं कमेंट कीजिएगा। कौन से expresswaay के बारे में आप नहीं जानते हैं ये भी कमेंट कीजिएगा ताकि मैं उस पर वीडियो ला सकूं। नंबर 1 पर है दिल्ली वडोदरा expresswaay, नंबर 2 पर है अहमदाबाद धोलेरा expresswaay, नंबर 3 पर है दिल्ली अमृतसर कटरा expresswaay, नंबर 4 पर है वडोदरा मुंबई expresswaay, नंबर 5 पर है दिल्ली फरीदाबाद सोहना expresswaay, नंबर 6 पर है कानपुर लखनऊ expresswaay, नंबर 7 पर है अमृतसर भटिंडा जामनगर कॉरिडोर, नंबर 8 पर है रायपुर विशाखापट्टनम expresswaay, नंबर 9 पर है बेंगलुरु चेन्नई expresswaay, नंबर 10 पर है दुर्ग रायपुर आरंग expresswaay, नंबर 11 पर है अंबाला कोटपुतली कॉरिडोर, नंबर 12 पर है चेन्नई सेलम expresswaay, नंबर 13 पर है शहरी विस्तार रोड 2, नंबर 14 पर है दिल्ली देहरादून economic corridor, नंबर 5 पर है चितूर थैचूर expresswaay, नंबर 16 पर है सूरत अहमदाबाद सोलापुर expresswaay, नंबर 17 पर है सोलापुर कुरनूल expresswaay, नंबर 18 पर है खड़गपुर सिलीगुड़ी कॉरिडोर, नंबर 19 पर है Bengaluru satellite ring road, number 20 पर है Indore Hyderabad economic corridor, number 21 पर है Hyderabad Visakhapatnam economic corridor, number 22 पर है कोटा इंदौर expresswaay, नंबर 23 पर है हैदराबाद रायपुर कॉरिडोर, नंबर 24 पर है नागपुर विजयवाड़ा कॉरिडोर। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट expresswaay हैं जो कि कॉरिडोर भी हैं। अब अगर आर्थिक गलियारे की बात करें कि bharatmala pariyojna के तहत कितने सारे इकोनॉमिक कॉरिडोर को बनाया जा रहा है, तो पहला है मुंबई कोलकाता, दूसरा है मुंबई कन्याकुमारी इकोनॉमिक कॉरिडोर, तीसरा है अमृतसर जामनगर इकोनॉमिक कॉरिडोर, चौथा है कांडला सागर, पांचवा है आगरा मुंबई इकोनॉमिक कॉरिडोर, छठा है पुणे विजयवाड़ा, सातवां है रायपुर धनबाद, आठवां है लुधियाना अजमेर, नौवां है सूरत नागपुर, 10वां है हैदराबाद पणजी, 11वां है जयपुर इंदौर, 12वां है सोलापुर नागपुर economic corridor, 14 number पर है खड़गपुर सिलीगुड़ी इकोनॉमिक कॉरिडोर, 15 नंबर पर है Raipur Visakhapatnam economic corridor, Delhi Lucknow economic corridor, Chennai Kurnool economic corridor, Indore Nagpur economic corridor, Chennai Madurai economic corridor, Mangalore Raichur economic corridor, Tuticorin Cochin economic corridor, Solapur Bellary Good economic corridor, Hyderabad Aurangabad economic corridor, Delhi Kanpur economic corridor. 26 number पर है नागौर मंडी डबवाली इकोनॉमिक कॉरिडोर, 27 नंबर पर है सागर लखनऊ इकोनॉमिक कॉरिडोर, 28 नंबर पर है संबलपुर पारादीप इकोनॉमिक कॉरिडोर, 29 नंबर पर है अमरेली वडोदरा, 30 नंबर पर है गोधरा खरगोन, 31 पर है संबलपुर रांची, 32 पर है बेंगलुरु मलथपुरम, 33 पर है रायसन पथरिया, 34 पर है बेंगलुरु मंगलूर, 35 पर है चित्तौड़ इंदौर, 36 पर है बिलासपुर नई दिल्ली, 37 पर है सोलपुर महबूब नगर, 38 पर है बेंगलुरु नेल्लोर, 39 पर है अजमेर उदयपुर, नंबर 40 पर है सिरसा दिल्ली, 41 पर है सरोही ब्यावर, 42 पर है जयपुर आगरा, 43 पर है पुणे औरंगाबाद, 44 पर है उत्तर पूर्वी कॉरिडोर। इतने सारे सिर्फ इकोनॉमिक कॉरिडोर पर भारत सरकार काम कर रही है और लोग बोल रहे हैं कि भारत सरकार ने क्या किया। इनमें से बहुत सारा का काम लगभग आधा कंप्लीट हो चुका है। इनमें से कुछ अपकमिंग है और जो अपकमिंग है उनका तो मैंने नाम बताया ही नहीं है, वो अलग है।
वो आएंगे अभी जो न्यू मिलने वाले हैं। अब अगर bharatmala pariyojna के तहत लॉजिस्टिक पार्क की बात करें तो नंबर 1 पर है Ambala logistic park, Bengaluru, Bathinda, Bhopal, Chennai, Cochin, Coimbatore, Guwahati, Hisar. Number 10 पर हैदराबाद, इंदौर, जगत सिंहपुर, जयपुर, जम्मू, कांडला, कोलकाता, कोटा, नागपुर, नासिक, पणजी। नंबर 21 पर Patna logistic park, Pune, Raipur, Rajkot. Number 25 पर है एक प्रकार का हंस logistic park, Sundargarh, Valsad, Vijayawada, Visakhapatnam, Ahmedabad, Vadodara, Surat, Bharuch, Jalandhar, Amritsar, Gurdaspur, Ludhiana, Sangrur, Patiala, Delhi, Faridabad, Narnaul, Ghaziabad, Mumbai. Number 45 पर है मुंबई उपनगर लॉजिस्टिक पार्क, JNPT, Mumbai बंदरगाह, थाइन। और नंबर 49 पर है रायगढ़ लॉजिस्टिक पार्क। इसके अलावा भी कई सारे हैं। पीएम मोदी के थर्ड टर्म में जो जारी किया गया है उसका डाटा तो यहाँ पर अवेलेबल ही नहीं है, वो अलग है। मैंने जो भी नाम बताया इन सब पर 10 सालों से काम चल रहा है। तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि इन सब में आप किसके बारे में नहीं जानते हैं, मैं इस पर अलग से सेपरेट वीडियो ला दूंगा। इनमें से कौन सा bharatmala pariyojna आपके राज्य में था उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वैसे तो bharatmala pariyojna का विस्तार बहुत लंबा है, हम डिटेल में ज़्यादा नहीं जाएंगे। जो मेन मेन प्रोजेक्ट था उसके नाम को मैंने आपको बताया। इसके अलावा भी और भी छोटे बड़े कई सारे प्रोजेक्ट हैं सिर्फ इसके अंदर। तो इनमें से किसी पर आपको चाहिए वीडियो तो कमेंट कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
हिंदुस्तान में आने वाले 3 साल के अंदर 2024 समाप्त होने के पहले मैं 26 ग्रीन एक्सप्रेस highway बना रहा हूं। दिल्ली से देहरादून 2 घंटे में, दिल्ली से हरिद्वार 2 घंटे में, दिल्ली से जयपुर 2 घंटे में, दिल्ली से चंडीगढ़ 2.5 घंटे में, दिल्ली से अमृतसर 4 घंटे में, दिल्ली से कटरा 6 घंटे में, दिल्ली से श्रीनगर 8 घंटे में, दिल्ली से मुंबई 12 घंटे में और चेन्नई से बेंगलोर 2 घंटे में, लखनऊ से कानपुर 35 मिनट में। और मेरठ में ऑलरेडी हो गया है। मेरठ से दिल्ली 4.5 घंटे लगते थे, अब 40 मिनट में आ रहे हैं। मैं वो भी चल रहा है वाराणसी से कलकत्ता का। तो सर मैं आपको इतना बता रहा हूँ, हम 26 ग्रीन highway बना रहे हैं नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में। 2024 समाप्त होने के पहले हिंदुस्तान का रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अमेरिका के बराबर होगा, ये वचन देता हूँ।